मैंने अपने लास्ट टू वीडियोस के अंदर आप लोगों को बताया कि कैसे आप लीनियर ट्रेंड की कैलकुलेशन least square method से करते हैं। अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है, उसको देखना ना भूलिएगा। और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ कि कैसे आप least square method की हेल्प से non-linear trend की कैलकुलेशन को करते हैं। तो आइए चलते हैं पावर पॉइंट की तरफ और डिटेल में समझते हैं non-linear trend को। least square method की हेल्प से आप non-linear trend को भी पता लगा सकते हैं और हमारे पास उसके दो मेथड हैं। पहला मेथड है एक्चुअल मीन, लेकिन इसको शुरू करने से पहले हम समझ लेते हैं कि non-linear trend या second degree parabola होता क्या है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं इक्वेशन में थोड़ा सा बदलाव आ चुका है। अब इंडिपेंडेंट वेरिएबल में एक और हमारे पास वेरिएबल ऐड हो गया है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ चुका है, मतलब जो टाइम पीरियड है उसका स्क्वायर लेना पड़ेगा आपको, और यहाँ पे सी जो है उसका कोफिशिएंट ऐड हो चुका है। देखिए नॉन, इसको अगर हम non-linear trend कहते हैं तो उसका रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पे जो अमाउंट ऑफ चेंज होता है ना वो कभी भी सिमिलर नहीं होता, मतलब कांस्टेंट नहीं होता। जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं प्रोडक्शन में अगर आप देखेंगे तो चेंजेस जो हैं वो इक्वल नहीं है। इसी रीज़न से आप देखेंगे ये जो लाइन है ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं आ रही है, तभी इसको हम नॉन लीनियर लाइन या non-linear trend कहकर बुलाते हैं। जैसा मैं आपको बताया आपको कि हमारे पास ये जो इक्वेशन है यहाँ पर हमारे पास एक और वेरिएबल ऐड हो चुका है, मतलब जो टाइम को आप टर्म्स ऑफ यूनिट में लिखेंगे उसका स्क्वायर करेंगे और सी उसका कोफिशिएंट हो जाएगा। अल्फा हमारा सेम इंटरसेप्ट है, बीटा हमारा एक्स का कोफिशिएंट है। यहाँ पर हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है अल्फा, बीटा और सी की वैल्यू को निकालना, और इसकी हमारे पास कुछ इस तरह से तीन इक्वेशंस अवेलेबल हैं। जैसे आप देख रहे हैं पहली इक्वेशन समेशन ऑफ वाई, फिर N A plus plus beta summation of X plus C summation of X का स्क्वायर। फिर हमने क्या किया, अगली इक्वेशन को लिया summation of X Y alpha summation of X plus beta summation of X square and plus summation of X and the cube, and फिर हमने ऊपर वाले इक्वेशन को एक्स से फिर से मल्टीप्लाई किया तो it become summation of X square Y alpha summation of X square beta summation of X का क्यूब हो गया और ये समेशन ऑफ एक्स का फोर निकल कर आ गया। अब हमने इन तीन इक्वेशन को यूज करना है for the calculation of alpha beta and C. अब हम क्या करेंगे, हमारे पास ये डाटा दे रखा है सेल्स का, 96 से लेकर 2000 तक का डाटा है। पहला क्या क्या काम कर रहे हैं हम, एक्स को इन टर्म्स ऑफ यूनिट यूनिट लिखेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव लिख दिया हम लोगों ने। तो हम सबसे पहले ये इक्वेशंस हैं, तो पहले हम क्या करेंगे, अर्थमेटिक मीन निकालेंगे, थ्री निकल कर आ गया। स्मॉल एक्स कैसे निकलेगा, हर एक्स की वैल्यू में से अर्थमेटिक मीन को लेस करेंगे, ये हमारे पास समेशन ऑफ एक्स आ जाएगा जीरो। इक्वेशन में हमें क्या क्या चाहिए, समेशन ऑफ एक्स चाहिए, समेशन एक्स का स्क्वायर चाहिए, ये स्क्वायर कर दिया, टोटल आ गया टेन। हमें एक्स का क्यूब चाहिए तो क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, तो four into minus two, one into minus one, ये एक्स का क्यूब, टोटल आ गया जीरो। और एक्स का फोर चाहिए, क्या करेंगे, एक्स की क्यूब को फिर हम एक्स से स्मॉल एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस की टू इंटू में माइनस का एट सिक्सटीन, माइनस का वन इंटू माइनस का वन एंड सो ऑन, टोटल आ गया थर्टी फोर।
हमारे पास वैल्यू आ चुकी है, हमें और क्या चाहिए, एक्स वाई, तो हम यहाँ पर ये स्मॉल एक्स को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे, ये एक्स वाई आ जाएगा, टोटल ले लेंगे माइनस सिक्स, और हमें चाहिए एक्स स्क्वायर वाई का टोटल, तो एक्स के स्क्वायर को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे, ये एक्स स्क्वायर वाई आ गया, टोटल आ गया नाइन्टी फोर हमारे पास निकल कर आ गया है। तो अब हम लोगों को निकालना है अल्फा बीटा और सी की वैल्यू को, ये हमने वैल्यू को पुट किया। पहली इक्वेशन देखिए क्या हुआ, टोटल नंबर ऑफ ईयर्स क्या है फाइव, फाइव अल्फा हो गया, समेशन ऑफ एक्स जीरो है तो बीटा भी जीरो हो गया, और समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है टेन, तो ये टेन सी हो गया, और समेशन ऑफ वाई क्या था फिफ्टी थ्री, पहली इक्वेशन आ गई हमारे पास। दूसरी इक्वेशन देखिए समेशन ऑफ एक्स वाई हमारे पास माइनस का सिक्स है, फिर समेशन ऑफ एक्स को अल्फा से मल्टीप्लाई किया जीरो हो गया, समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है टेन, तो टेन बीटा हो गया, एक्स की क्यूब हमारे पास क्या है जीरो, तो ये भी जीरो हो गया। थर्ड इक्वेशन में देखिए summation of x square y क्या है नाइन्टी फोर, पुट कर दिया। यहाँ पर हम लोगों ने फिर समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर को लिया, ये टेन आ गया, टेन अल्फा आ गया, समेशन ऑफ एक्स क्यूब क्या आ गया जीरो, तो जीरो हो गया, और हमारे पास समेशन ऑफ एक्स फोर क्या है हमारे पास थर्टी फोर, ये थर्टी फोर सी आ गया। तो अगर हम बीच वाले इक्वेशन को लेके चलें तो दोनों जीरो हैं तो बीटा की वैल्यू क्या आ गई माइनस पॉइंट सिक्स। अगर हम ऊपर की इक्वेशन को लेके चलें वन को, तो वन फर्स्ट इक्वेशन को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या बन जाएगा fifty three into two one zero six, five into two ten, ten into two twenty C, और थर्ड इक्वेशन हमारे पास एज इट इज दे रखी है, माइनस किया तो ये टेन से टेन कट गया, वन जीरो सिक्स में से नाइन्टी फोर गया ट्वेल्व बच गया, और ये माइनस का फोर्टीन सी बच गया, और सी की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास माइनस पॉइंट एट फाइव सेवन। अब हमने क्या किया, सी की वैल्यू हमारे पास है बड़ी, हमारे पास ये इक्वेशन ऊपर है, ये थर्ड इक्वेशन, हमने इसमें सी की वैल्यू को पुट किया तो हमारे पास ये अल्फा की वैल्यू निकल कर आ गई twelve point three one four. हमारे पास अल्फा आ चुका है, बीटा आ चुका है, सी की वैल्यू आ चुकी है, हमने यहाँ पे इनको पुट किया, और अब हम क्या करेंगे एक्स और एक्स स्क्वायर की वैल्यू को पुट करके प्रेडिक्शन करेंगे। तो एक्स क्या आएगा माइनस टू, एक्स स्क्वायर क्या आएगा हमारे पास फोर, फिर यहाँ पर माइनस वन और एक्स स्क्वायर क्या आएगा वन, ये वैल्यू को हमने यहाँ पुट किया है, एक्स की वैल्यू को, एक्स स्क्वायर की वैल्यू को, अल्फा बीटा और सी की वैल्यू को पुट कर दिया, ये प्रेडिक्टेड वैल्यू हमारे पास आ चुकी है। अब हमारे पास एक्चुअल सेल भी है, एस्टिमेटेड सेल भी है, हमने प्रेडिक्ट किया। आप देखेंगे ये डॉटेड लाइन जो है ये लाइन ऑफ बेस्ट फिट है और ये स्ट्रेट लाइन नहीं है, क्यों? क्योंकि ये non-linear trend है। इस तरीके से आप लोग अल्फा बीटा और सी की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। हमारे पास दूसरा मेथड है non-linear trend के अंदर, वो है एज्यूम मीन मेथड। ये थोड़ा ज़्यादा मुश्किल है और मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा कि आपको अगर non-linear trend निकालना है by using least square method तो हमेशा एक्चुअल मीन मेथड को ही प्रेफर करें, उससे आप आसानी से अपना आंसर निकाल सकते हैं। लेकिन हम समझते हैं एज्यूम मीन मेथड कैसे काम करता है। हमें डाटा दे रखा है सेल का ट्वेल्व से लेकर सेवनटीन तक का, पहला काम क्या करेंगे, x की वैल्यू को लेंगे इन टर्म्स ऑफ यूनिट, मतलब पहले साल को वन, सेकंड ईयर को टू, फोर्टीन को थ्री एंड सो ऑन। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, ये जो थ्री है ना इसको एज्यूम मीन मान लिया, इससे मैंने x की वैल्यू को निकाल लिया। फिर ये मेरे पास इक्वेशन जो हमने पहले यूज की थी हमने लिया, एक्स स्क्वायर निकाला, एक्स क्यूब निकाला, एक्स की फोर निकाला, एक्स वाई और एक्स स्क्वायर वाई जो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं हम सबको निकाला, टोटल ले लिया। और अब हमने इन सभी वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट करना है। अब थोड़ा सा मुश्किल हमें ये रहने वाली है कि हमें इक्वेशंस डेवलप करनी पड़ेगी। पहली इक्वेशन कैसे आई देखिए, समेशन ऑफ वाई 848, हमारे पास एन क्या है सिक्स है तो सिक्स अल्फा आ गया। समेशन ऑफ एक्स क्या है हमारे पास थ्री, थ्री बीटा आ गया, और समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है नाइनटीन, नाइनटीन सी आ गया। फिर दूसरी इक्वेशन देखिए, समेशन ऑफ एक्स वाई क्या है हमारे पास seven seventy one, summation of x three है तो थ्री अल्फा आ गया, समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है नाइनटीन बी आ गया, और हमारे पास यहाँ पर एक्स क्यूब क्या है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन सी आ गया। Summation of x square y की वैल्यू देखेंगे तो क्या आ रहा है three zero double nine, summation of x square क्या है नाइनटीन, नाइनटीन अल्फा आ गया, एक्स की क्यूब क्या है ट्वेंटी सेवन ये पुट कर दिया, और एक्स की पावर फोर अगर आप देखोगे तो क्या निकल कर आया हुआ है वन फिफ्टीन, वन फिफ्टीन सी आ गया। अब हम क्या करेंगे, पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन को लेके चल रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, जो सेकंड इक्वेशन है उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब सेवन सेवेंटी वन को टू से किया तो फिफ्टीन फोर टू आ गया, थ्री को टू से किया तो सिक्स आ गया, नाइनटीन को टू से किया थर्टी एट और ट्वेंटी सेवन को टू से किया फिफ्टी फोर, और इसमें से फर्स्ट इक्वेशन को मैंने लेस कर दिया तो मेरे पास एक और इक्वेशन निकल कर मैंने ए नाम दिया है। तो अल्फा से अल्फा तो पूरा कट गया, सिक्स अल्फा सिक्स अल्फा, बाकी का बचा हुआ रेजिडुअल अमाउंट हमारे पास यहाँ पर आ चुका है। इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन दे दिया, माइनस करने पे वैल्यू निकल कर आई है। फिर हम क्या करेंगे, जो सेकंड इक्वेशन है ये वाली, इसको करेंगे 19 से मल्टीप्लाई और थर्ड इक्वेशन को करेंगे 3 से मल्टीप्लाई। ये मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये वैल्यू निकल कर आई, और फिर मैंने सब्ट्रैक्ट किया तो मेरे पास एक और इक्वेशन निकल कर आ गई है। 57 अल्फा से 57 अल्फा कट गया और बचा हुआ अमाउंट मेरे पास यहाँ पर ये निकल कर आ गया, वैल्यू रेजिडुअल वैल्यू देखिए 14649 में से 9297 गए, 5352 बच गया, 361 बीटा में से 81 बीटा गया, 280 बीटा बच गया, और 513 सी में से 345 सी कट गया, 168 सी सेकंड इक्वेशन आ गई, तो मैंने बी नाम दे दिया। अब हम लेंगे अल्फा, हमारे पास जो इक्वेशन ए और बी है इसको लेके चलेंगे। अब हम क्या करेंगे, जो ए इक्वेशन है ये वाली, इसके, इसको हम 8 से मल्टीप्लाई करेंगे। 8 से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास ये वैल्यू निकल कर आ गई। बी इक्वेशन ऑलरेडी गिवन है, बीटा से बीटा कट गया, ट्रिपल फाइव टू में से फाइव थ्री फाइव टू गया तो टू हंड्रेड बच गया, और सी की वैल्यू आ गई वन पॉइंट सेवन एट। फिर हमने क्या किया, ये जो सी की वैल्यू हमारे पास निकल कर आई थी हमने इसको इक्वेशन बी में पुट किया। ये जी इक्वेशन बी है हमारे पास, तो 168 इंटू में 1.78 किया और इसकी हेल्प से हमने बीटा की वैल्यू को निकाल लिया। और फिर हमने क्या किया, बीटा और जो सी की वैल्यू हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं उसको हमने इस फर्स्ट इक्वेशन में पुट किया और हमारे पास ये अल्फा की वैल्यू आ गई 126.6। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर बीटा थ्री इंटू में 18.04 ये बीटा की वैल्यू को लिया है और 19 इंटू में ये 1.78 सी की वैल्यू को पुट किया है, तो अल्फा की वैल्यू हमारे पास निकल कर आ चुकी है। तो अब हमारे पास अल्फा, बीटा और सी की वैल्यू आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक्स और एक्स स्क्वायर की वैल्यू लिखेंगे। देखिए एक्स हमारे पास हमने एज्यूम मीन से निकाला था, स्क्वायर किया तो क्या आ गया, माइनस टू का स्क्वायर फोर, माइनस वन का square one and so on, ये हमारे पास स्क्वायर आ गया और ये प्रेडिक्टेड वैल्यू हमारे पास निकल कर आ चुकी है। अब हमारे पास एक्चुअल वैल्यू भी है, एस्टिमेटेड वैल्यू भी है और ये हमने ड्रॉ कर दिया। This is our line of best fit, orange colour की लाइन जो हमारे पास निकल कर आ रही है, एस्टिमेटेड वैल्यू। तो इस तरीके से आप non-linear trend को निकाल सकते हैं using least square method. So that was all about non linear trend using least square method. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe my YouTube channel. Thank you so much for watching this video.